नमस्कार, hero की super splendor black and accent edition में लॉन्च हो गई है, जिसमें आपको नया कलर देखने को मिला है Canvas Black के नाम से। आइए जानते हैं गाड़ी में क्या नया बदलाव देखने को मिला है, कितनी वेरिएंट आपको देखने को मिलेगी, mileage भी आपको बताऊंगा। गाड़ी की साइड प्रोफाइल की दोस्तों हम बात करेंगे, थ्री में आपको देखने को मिलता है super splendor की ब्रांडिंग और पीछे भी दोस्तों आपको hero की ब्रांडिंग यहाँ पर देखने को मिली है थ्री ग्राफिक्स में ही। साथ ही यहाँ पर देखने को मिल जाती है I three S की ब्रांडिंग। गाड़ी के कलर की दोस्तों हम बात करेंगे, प्योर ब्लैक आपको देखने को मिली है, जिसे आप जानेंगे Canvas Black के नाम से। ग्लॉसी लुक आपको यहाँ पर देखने को मिली है। ग्रैब हैंडल की हम बात करेंगे, वो आपको मैट यहाँ पर ब्लैक में देखने को मिल जाएगी। सिंगल सीट आपको इसमें ऑफर किए जा रहे हैं। साइलेंसर के ऊपर आपको क्रोम कवर यहाँ पर देखने को मिलेगा, सिल्वर कलर के आपको मिलेंगे इंजन। एफ आई के ब्रांडिंग आपको देखने को मिलेगी क्रोम के साथ। साथ ही आपको मिल जाता है फ्रंट में डिस्क ब्रेक का भी ऑप्शन। रिफ्लेक्टर आपको दिए गए हैं, आई बी एस की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। ओवरऑल दोस्तों गाड़ी की लुक की हम बात करेंगे, बिना ग्राफिक्स के आपको केवल थ्री में ही स्टिकर यहाँ पर देखने को मिली है, जिसे आप थ्री एम्बलेम के नाम से जानेंगे। गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल के दोस्तों हम बात करेंगे, हेडलाइट के ऊपर आपको देखने को मिल जाते हैं क्रोम का वर्क और यहाँ पर भी आपको थ्री दोस्तों hero का लोगो देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों आपको इस वाली एडिशन में भी ऑफर किए गए हैं हेलोजन वाले ही हेडलैम्प, बल्ब वाले आपको इंडिकेटर यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। ब्लैक कलर के आपको मिल जाता है साइड मिरर। गाड़ी के फीचर की दोस्तों हम बात करेंगे, स्पीडोमीटर के साथ एनालॉग आपको digital meter यहाँ पर देखने को मिलेगी, जिसमें आप देख पाएंगे क्लॉक की भी जानकारी, सर्विस रिमाइंडर आपको देखने को मिल जाती है, फ्यूल की इंडिकेशन आप देख सकते हैं, ट्रिप की आपको जानकारी मिलेगी, आपकी गाड़ी दोस्तों कितनी एवरेज दे रही है वो भी आप जान पाएंगे। तो आपको टैकोमीटर, ट्रिप मीटर डिजिटल में देखने को मिलती है। स्पीडोमीटर की हम बात करेंगे, वो आपको मिल जाते हैं एनालॉग में। बेहतरीन कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल जाती है एनालॉग और डिजिटल के साथ ही इंडिकेशन की हम बात करेंगे, लो फ्यूल की वार्निंग भी आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही आपको यूएसबी मोबाइल चार्जर इसमें ऑफर किए जा रहे हैं। यहाँ पर भी आपको hero के लोगो पर आपको लाइट देखने को मिल जाती है, लो बीम हाई बीम की इंडिकेशन है, लेफ्ट और राइट टर्न की इंडिकेशन है। Side stand engine cut off वाली फीचर आपको देखने को मिलेगी, न्यूट्रल की इंडिकेशन है, I three S की इंडिकेशन आपको देखने को मिलेगी। साथ ही आपको मिल जाती है इंजन मेल फंक्शन लाइट की। इस वाली एडिशन को दोस्तों दो वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। पहली है ड्रम ब्रेक। ड्रम ब्रेक की एक शोरूम कीमत की हम बात करेंगे seventy seven thousand four hundred thirty rupees में आपको मिलेगी। वहीं ऑन रोड कीमत की हम बात करेंगे, जिस कीमत पे आप गाड़ी को घर लेकर जाएंगे तो आपको ड्रम ब्रेक की ऑन रोड कीमत है नब्बे हजार छह सौ रुपए से लेकर बानवे हजार चार सौ रुपए के अंदर ही। इसके दूसरे वेरिएंट की हम बात करेंगे, वो है black and accent edition disc brake में, जिसकी नई एक शोरूम कीमत आपको पड़ रही है इक्यासी हजार तीन सौ तीस रुपए। ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी चौरानवे हजार नौ सौ रुपए से लेकर छियानवे हजार दो सौ रुपए के अंदर ही। गाड़ी के दोस्तों मैकेनिकल चेंजेस की हम बात करेंगे, उसमें आपको बड़ा बदलाव देखने को नहीं मिला है, पहले की तरह आपको देखने को मिलेगा। एक सौ चौबीस पॉइंट सात सीसी का सिंगल सिलेंडर का एयर कूल्ड का फोर स्ट्रोक का बी एस सिक्स का एक्स सेंस का F I engine, ten point seven B H P की आपको पावर यहाँ पर जनरेट करती है, टॉर्क यहाँ पर जनरेट करती है टेन पॉइंट सिक्स न्यूटन मीटर की। mileage की हम बात करेंगे, पचपन के पार आपको दोस्तों कही जाती है, माइनर बदलाव हो सकते हैं गाड़ी चलाने के ऊपर। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे नई वाली जो super splendor black and accent edition में लॉन्च हुई है, ग्राफिक्स कोई भी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलती है। थ्री में आपको स्टिकर देखने को मिलेगा super splendor और hero का। इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि हमारे और भी भाई को पता चले जो अभी लेने वाले हैं आने वाले फेस्टिवल के समय में। Thanks for watching, stay tune with Pawan.